असलामों आलेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं चटपटे आलो अगर आपने अभी तक माई कुकिंग ट्रैम के सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इस सब्सक्राइब बेटन को प्रेस करने और साथ वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें इससे आपको मेरी नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं हमें जो चीज चाहिए चाट मसाला वन टी स्पून साब दनिया कुटव वन टी स्पून जीरा हाफ टी स्पून लसन में टेबल स्पून चॉपकियो और कुटी लाल मिर्ची वन टी स्पून गुर है यह मेरे पास गरण चाहिए बंन करांगे दॉस्पून नमा के बं टी स्पून इंगली का प्लक फेफ़्टे टेबल स्पून ह्रह दनिया है तू टेबल स्पून ऑउल है ठीरेटेबल स्पून आलो बाया मेरे पास हम्हाफ को ए बील One अग पेन में तृश्फून अली ने ब्रेटेड़ डालेंगे और इसे फ्राइ करेंगे गुर्डन ब्राउने तब यह मारे लैसें गुर्डन ब्राउन होगे इसके अंगर हम गुर्ड डालेंगे अगर आपके पास गुर्ड नहीं है तो आप ब्राउन चुकर या वाइप चीनी भी डाल सकते हैं इससे इसका टेज़ बहती जवरदस्ट हो जाता है इसके अदर हम ये इंव्री कापेज़ डालेंगे और शेग गूल के साथ मिक्स करेंगे इसके अंदर अब मसाले डालेंगे राल मर्ची जर्दे करम डालेंगे चाठ मसाला, साबु धनिया कुटा हुआ, नमग डालेंगे दालेंगे अब अची तरह मिक्स करेंगे यह मिक्स होगी अब हम इसके अंदर डालो डालेंगे इसको मेने काट लिया था और इसे अची तरह मिक्स करेंगे पस हमने इसको इतना मिक्स करना है कि इसका मसाला ड्राय हो जाए इसको पर हमारा धनिया डालेंगे और इसे दबार मिक्स करेंगे ताकि मसाल अची तरह ने इसमें मिक्स हो जाए पर आफ जट पर रेसिपी यह बहुत ही जट पर रेसिपी यह वांस मिनट में बन जाती है यह दो मिनट के लिए हम इसे कवर करेंगे दो मिनर्स हो गाए ही जटें हमारे आलू मसाले में अची तरह मिक्स हो गया है अब हमेंसे डिश में निकालेंगे हमारी चटपटे आलू तयार है अब हम इसे डिश में निकालेंगे हमारे चटपटे आलू तयार है बहुत ही कुईक रैसिपी है आप लग भी ट्राइ करें माई कुकिंग टाइम को सब्सक्राइब करें लाइक शोने और कमेंट करें फिर आउंगी एक नई और कुईक रेसिपी के साथ अलाहाफेश कुक पुटार माई करें लाई-घर भी गाum